नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मैं आपका दोस्त रिंकू कुमार स्वागत करता हूं G-One online Test की एक नई वीडियो में। दोस्तों आज हम जिस विषय पर बातचीत करने जा रहे हैं दोस्तों वह विषय है हिंदी। दोस्तों हिंदी के हम किस किस टॉपिक पर बात करेंगे एक बार उस पर नज़र डाल लेते हैं। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे हिंदी का इतिहास, वर्णमाला में स्वर, व्यंजन और एक छोटा सा क्वेश्चन आंसर टेस्ट लगाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों कहीं नहीं जाइएगा। इसके अलावा हमने कुछ ट्रिक इस्तेमाल की है ताकि हिंदी के जो वर्णमाला है उसको आसानी से याद किया जा सके। तो दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों शुरू करने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज़ एक बार इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। इसमें लाल बटन दिया हुआ है दोस्तों, इसको क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ इस बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको हमारी ओर से गिरने वाली वीडियो की सूचना मिलती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का टॉपिक। दोस्तों शुरू में डिस्कस कर लेते हैं इतिहास को, हिंदी भाषा का इतिहास। दोस्तों कहा जाता है कि वैदिक संस्कृति, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश आदि किसी भी प्राचीन भारतीय भाषा में हिंदी शब्द उपलब्ध नहीं है। वस्तुतः हमारी भाषा का नाम हिंदी ईरानियों के द्वारा दिया हुआ है। दोस्तों पहले से ही हमारी भाषा जो हिंदी है इसका किसी भी भाषा में या यूँ कहें कि किसी भी भाषा में हमारी भाषा जो है हिंदी, इसका सब इस शब्द का इस्तेमाल नहीं किया हुआ। जो हमारी देवों की भाषा थी वैदिक काल से ही, तो वो देवी भाषा संस्कृत थी, उसमें भी हमारी हिंदी भाषा का शब्द नहीं मिलता है। फिर भी कहा, कहा जाता है कि हिंदी भाषा का जन्म अपभ्रंश से माना जाता है। दोस्तों फिर भी इसका जो जन्म माना जाता है वो अपभ्रंश भाषा से माना जाता है। चौदह जनवरी उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान में हिंदी को मान्यता मिली। हिंदी दिवस प्रत्येक चौदह सितंबर को मनाया जाता है। दोस्तों जैसे हमने पीछे मनाया, सितंबर ही चल रहा है अभी। संविधान की आठवीं अनुसूची में मान्यता प्राप्त बाईस प्रादेशिक भाषाओं का उल्लेख है। दोस्तों भारतीय संविधान में आठवीं अनुसूची में भाषाओं से संबंधित जो आठवीं अनुसूची है वो भाषाओं से संबंधित है, जिसमें बाईस प्रादेशिक भाषाओं का उल्लेख है। दोस्तों अलग-अलग क्षेत्र में बोले जाने वाली अलग-अलग भाषाओं, कुल मिला के बाईस भाषाओं का इसमें उल्लेख किया गया है आठवीं अनुसूची में। इस अनुसूची में आरंभ में चौदह भाषाएं थीं। दोस्तों इसमें शुरू में चौदह भाषाएं थीं, ऐसा नहीं शुरू से ही इसमें बाईस भाषाएं थीं। इक्कीसवां संशोधन जो उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में हुआ, इसमें सिंधी और इकहत्तरवां संशोधन उन्नीस सौ बयानवे में कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली को शामिल कर लिया गया, जिससे इसमें अट्ठारह भाषाएं हो गई। दोस्तों कुछ संविधान में संशोधन किए गए भाषाओं से संबंधित, जो हमारी आठवीं अनुसूची लगती है उसमें कुछ संशोधन किए गए, जिसमें इक्कीसवां, इकहत्तरवां संशोधन, जो इक्कीसवां संशोधन था उन्नीस सौ सड़सठ में और इकहत्तरवां संशोधन उन्नीस सौ बयानवे में हुआ, इसमें कुछ भाषाएं, नई भाषाएं जोड़ी गई, जिससे इनकी संख्या बढ़ती गई। आगे देख लेते हैं बयानवा संशोधन जो हमारा अंतिम संशोधन था, इसमें ये सन दो हज़ार तीन में हुआ। इसमें बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली को शामिल कर लिया गया और इस प्रकार इस अनुसूची में बाईस भाषाएं हो गई। दोस्तों धीरे धीरे करके और संशोधन द्वारा इसमें बाईस भाषाएं हो गई, पहले इसमें चौदह भाषाएं थी। आगे देख लेते हैं संविधान के अनुच्छेद 343 के अनुसार संघ की राज्य भाषा हिंदी और लिपि देवनागरी है। दोस्तों, हमारी जो राष्ट्रीय भाषा है या राज्य भाषा या संघ भाषा है जिसको हम बोलते हैं, ये हमारी भाषा हिंदी है और ये 343 अनुच्छेद के अंतर्गत लगती है। इसके अलावा इसमें कुछ और अनुच्छेद भी दिए गए हैं। दोस्तों, हमने केवल इसको डिस्कस किया है जिसमें मेन मेन पॉइंट है, आगे पढ़ लेते हैं। हिंदी की कुल पाँच उपभाषाएँ हैं। दोस्तों, हमारे जो हिंदी है वो अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग प्रकार से बोली जाती है। इसका मैं छोटा सा उदाहरण दे देता हूँ। जैसे हरियाणा में अलग प्रकार से बोली जाती है, राजस्थान में अलग प्रकार से बोली जाती है, बिहार जिसे भोजपुरी होती है वो अलग प्रकार से बोली जाती है। इसी प्रकार से अन्य अलग अलग क्षेत्रों में अलग प्रकार से बोली जाती है, जिनको इनकी उपभाषा उपभाषाएँ बोलते हैं। दोस्तों, इसकी कुल पाँच उपभाषाएँ हैं। आगे बात कर लेते हैं वर्णमाला। वर्णमाला में सबसे पहले स्पष्ट करते हैं वर्ण को। भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनि है, इस ध्वनि को वर्ण कहते हैं। दोस्तों, सबसे छोटी इकाई जो मानी जाती है वो वर्ण माना जाता है और वर्ण से ही हमारा शब्द और शब्द से ही वाक्य बनता है। इससे आगे डिस्कस करते हैं वर्णमाला। वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। अर्थात वर्णों का एक व्यवस्थित समूह जिसे हम एक प्रकार से यूँ कहें सजा कर रखते हैं और एक वर्ग बनाकर रखते हैं, उसको ही हम वर्णमाला कहते हैं, जिसमें हमारे आगे डिस्कस करते हैं। मूलतः हिंदी में उच्चारण के आधार पर 45 वर्ण। दोस्तों, यहाँ पर देखते हुए चलना, मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। इसमें कहा गया है उच्चारण के स्थान आधार पर 45 वर्ण, जिसमें 10 स्वर और 35 व्यंजन एवं लेखन के आधार पर। दोस्तों, लिखने के आधार पर इसमें बावन वर्ण हैं, जिसमें तेरह स्वर, 35 व्यंजन और चार संयुक्त व्यंजन हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार से इन दो भेद हो रहे हैं, एक लेखन के आधार पर, एक उच्चारण के आधार पर। दोस्तों, उच्चारण यानी बोलने के आधार पर और लेखन यानी लिखने के आधार पर इनके अलग अलग भेद हैं। तो दोस्तों, एक बार एक बार इन पर फिर से नज़र डाल लेते हैं कि उच्चारण के आधार पर 45 वर्ण, जिसमें 10 स्वर और 35 व्यंजन, एवं लेखन के आधार पर बावन वर्ण, जिसमें तेरह स्वर और 35 व्यंजन और चार संयुक्त व्यंजन है। दोस्तों, आगे देखते हैं वर्णमाला। हमने वर्णमाला को कितने भागों में बांट लेते बांटा है दोस्तों, एक बार इस पर नजर डाल लेते हैं। वर्णमाला को हमने दो भागों में बांटा है, एक भाग स्वर और एक भाग व्यंजन कहलाता है। दोस्तों, स्वर के बारे में पढ़ लेते हैं। स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले वर्ण स्वर कहलाते हैं। परंपरागत रूप से इनकी संख्या तेरह मानी जाती है। उच्चारण की दृष्टि से इनमें केवल ग्यारह ही स्वर हैं। दोस्तों, उच्चारण की दृष्टि से देखा जाए तो दस स्वर माने जाते हैं, हमने पीछे भी डिस्कस किया है, परंतु आप जो इसमें स्वर लिखेंगे वो ग्यारह लिखेंगे, क्योंकि जो हमारे स्वर हैं जिसमें ऋषि है उसको अलग रखते हैं, उच्चारण की दृष्टि में हम उसको अलग रखते हैं। परंतु जो अगर क्वेश्चन बनता है कि कितने स्वर हैं तो हम ग्यारह वर लगाएंगे। उच्चारण की दृष्टि से वैसे दस होते हैं दोस्तों, और जो ऋषि है उसको हम अलग रख दें तो हमारे दस बन जाते हैं। आगे डिस्कस करते हैं।
स्वरों के प्रकार, मात्रा या उच्चारण के आधार पर। दोस्तों स्वरों के प्रकार कई प्रकार के होते हैं, हमने अलग अलग डिस्कस नहीं किया है दोस्तों, क्योंकि हमने ज़्यादा इसमें डिस्कस करने की कोशिश नहीं की है। जितनी हमारा मेन पॉइंट है उसको पकड़ के चलते हैं, तो हम इनमें छोटी छोटी बातें लेके चलते हैं जो मेन पॉइंट है इसका। ह्रस्व स्वर सबसे पहले नंबर पर आता है ह्रस्व स्वर, जिनका उच्चारण में कम समय, एक मात्रा का समय लगता है, ये ह्रस्व स्वर कहलाते हैं। ये कौन से होते हैं? ए, ई, उ, यानी कि ए और छोटी ई और छोटा उ। और आगे बात कर लेते हैं दीर्घ स्वर, जिनके उच्चारण में ह्रस्व स्वर से अधिक समय या अर्थात दो मात्रा का समय लगता है, उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं। ये होते हैं आ, ई, उ, ए, आई, ओ, औ और चंद्र बिंदु वाला आ। तो दोस्तों इस प्रकार से हम ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर को हम एक बार वैसे डिस्कस कर लेते हैं। ह्रस्व स्वर यानी कम समय लगता है जब बोलने में, और दीर्घ स्वर ज़्यादा समय लगता है। इस ह्रस्व स्वर को हम खींच कर बोलते हैं और दीर्घ स्वर को लंबा खींच कर बोलते हैं। दोस्तों मैं एक टॉपिक में एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको कि हम इससे किस तरह से बोल सकते हैं। दोस्तों मैं आपके सामने लिख के दिखा रहा हूँ एक वर्ड कुल, और एक वर्ड लिख रहा हूँ कूल। तो दोस्तों आप एक बार उच्चारण करके देखें, कुल, कूल, अर्थात हमने जो बाद वाला जो वर्ड है यानी कि जो कूल वाला जो शब्द है, इस पर जब हम बोल रहे हैं तो कूल, और जो शुरू वाला है इसे हम बोल रहे हैं तो कुल, यानी इसमें जो कुल वाले में है इसमें कम समय लग रहा है और इसमें ज़्यादा समय लग रहा है दोस्तों। तो इस प्रकार से ये जो कैटेगरी के अंदर रखा जाता है ये दीर्घ स्वर के अंतर्गत रखा जाता है। जैसे कि हमने इसमें देखा भी है दोस्तों, ये जो बड़ाऊ की मात्रा होती है, जो बड़ी मात्राएँ होती हैं वो इसके अंतर्गत आती हैं, जो हमने इसमें देखा भी है। बड़ी ये मात्रा जो होती है, बड़ी की मात्रा इस तरह से लगती है, और ये जो बड़ाऊ की मात्रा होती है जो खींच के बोलते हैं। और इसी प्रकार से इसके अपोजिट अगर देखें तो ह्रस्व स्वर इनसे कम समय लेते हैं बोलने में, इन्हें हम खींच कर बोलते हैं, और दीर्घ स्वर को हम लंबा खींच कर बोलते हैं। तो इस प्रकार से हम इसको डिस्कस करते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों व्यंजन। व्यंजन क्या होते हैं दोस्तों? स्वर की सहायता से बोले जाने वाले वर्ण व्यंजन कहलाते हैं। परंपरागत रूप से व्यंजनों की संख्या तैंतीस मानी जाती है। दोस्तों जो व्यंजन वे होते हैं जो स्वरों की सहायता से बोलते हैं। दोस्तों अगर हम मैं एक मैं आपको एक लिख के बताता हूँ दोस्तों क्या होता है कि हमने लिखा कै, और कै के लास्ट में एक स्वर लगाना पड़ता है, हमारी ध्वनि निकल कर आती है क। तो दोस्तों इस प्रकार से जो हमारी ध्वनि निकल कर आती है ये कहाँ से मिलकर बन रहा है, क और अ से मिलकर बन रहा है, तो ये हो जाता है क। तो इस प्रकार से हम इसको कह सकते हैं जो स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं उनको हम व्यंजन बोलते हैं। परंपरागत रूप से इनकी संख्या तैंतीस मानी जाती है, परंतु द्विगुण व्यंजन जो अभी नहीं जोड़े गए हैं, एक अण है जो हमारा सड़क सड़क के जो बीच में बन-, बनता है, यानी कि स ड़ क, तो जो ड़ आता है वो हमारा नया व्यंजन है, इसे नया बोल सकते हैं या उत्पत्ति के आधार पर बोल सकते हैं। और एक पढ़ने वाला जो ड़ आता है लास्ट में उसे पढ़ने में बोलते हैं। तो ये हमारा अलग से जोड़े गए हैं, इसके इनको मिलाकर हमारी संख्या पैंतीस होती है, परंतु हम इनको अलग ही रखते हैं, कभी हम वर्णमाला में नहीं रखते, इनकी जगह नहीं है, इनको अलग से दिखाते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से अगर हम परंपरागत रूप से देखें तो इनकी संख्या तैंतीस मानी जाती है। अगर इन दोनों को मिला दिया जाए जो त्रिगुण व्यंजन है तो इनकी संख्या हो जाती है पैंतीस। तो आगे देख लेते हैं दोस्तों, आगे क्या है। दोस्तों इस वर्णमाला को समझने के लिए मैंने एक सूची बनाई है, एक प्रकार से कहा जाए तो एक प्रकार से एक तालिका बनाई है जिसमें हम इसको बड़े ठीक ढंग से पढ़ सकते हैं। दोस्तों इसमें एक चीज़ का और ध्यान रखने है। दोस्तों मैंने इसमें रंगों का इस्तेमाल किया है, इन रंगों को प्लीज़ देखते हुए चलें। जिस रंग के नीचे जो रंग आ रहा है वो उसी के वर्ग के अंतर्गत रखा जाता है। दोस्तों इसमें एक वर्ग, उच्चारण स्थान, अघोष अल्पप्राण और अघोष महाप्राण, सघोष अल्पप्राण और सघोष महाप्राण। दोस्तों एक चीज़ और मैं आपको टॉपिक थोड़ा सा पहले ही बता देता हूँ आपको क्या होता है कि ये जो कैटेगरी आ रही है आपकी, जो मैं निकाल रहा हूँ कैटेगरी, आप इसको देखते हुए चलें एक बार को। ये यानी कि पहला नंबर और तीसरा नंबर और पांचवा नंबर, यूँ कहें कि सम, सॉरी विषम, मैंने बोल गलत गलत बोल दिया दोस्तों। अगर माना जाए कि जो विषम होती हैं, विषम, दोस्तों ये गलत लिखा गया, जो विषम वर्ण होते हैं उनको मान के चलें तो हमारे जो वर्ण होते हैं यानी कि जो विषम जो व्यंजन होते हैं उनको हम अल्प प्राण में रखते हैं और जो सम होते हैं उनको महाप्राण में रखते हैं। बस सीधी सी बात ये दिमाग में रख के चलो दोस्तों। चलो शुरू करते हैं इस तालिका को बनाना। तो दोस्तों शुरू करते हैं। पहला वर्ग, पहले वर्ग के नीचे पढ़ लेते हैं क्या दिया हुआ है, कंठ है। उसके बाद उच्चारण स्थान पढ़ते हैं कंठ, और फिर बाद में पढ़ने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे सभी को पता होगा। जिन बच्चों, जिन सॉरी बच्चे बोल रहा हूँ, जिनकी याद नहीं है वो एक बार इसको पढ़ लें। जिन पर अगर वर्णमाला लिखनी आती है तो बड़े आसानी से इसको याद कर सकते हैं, और जिन दोस्तों पर वर्णमाला लिखनी नहीं आती दोस्तों एक बार उस पर आप अभ्यास कर लें ताकि आपको वर्णमाला लिखनी आ जाए और आप बड़े आसानी से इसको समझ लेंगे। तो हम पहले वर्ग के नीचे देखते हैं, फिर उच्चारण के स्थान पर देखते हैं, और फिर उसके बाद जो मैंने अभी बताया था आपसे कि हम इनको देखते हुए चलेंगे, यानी कि पहला नंबर विषम वाले और तीन नंबर और पाँच नंबर, और इसके बाद में जो आता है हमारा सम नंबर, ये महाप्राण, सम महाप्राण और विषम अल्प प्राण के अंतर्गत आते हैं। तो दोस्तों ये वर्ग में पढ़ते हैं कंठ है, ये कंठ से बोला जाता है। अगर हम इनको उच्चारण करेंगे तो कंठ यानी गले से इसके बाद ध्वनि निकलेगी, जैसा क ख ग घ ण, ऐसा लग रहा है जैसे हमारा गला कोई पकड़ के चल रहा है दोस्तों। तो इस प्रकार से ये कंठ से बोले जाते हैं, यानी कंठे होते हैं। अगला अगला पढ़ लेते हैं तालव्य, यानी जो तालु से बोले जाते हैं, जीभ के तालु से बोले जाते हैं। तो ये कौन कौन से होते हैं, ये च वर्ग माना जाता है, च छ ज झ ण। तो दोस्तों इस प्रकार से तालव्य वर्ण होते हैं। तो आगे आगे देख लेते हैं मूर्धन्य, यानी कि मूर्धा, ये मूर्धा से बोले जाते हैं। ये कौन सा वर्ग होता है, ये ट वर्ग होता है, इसमें ट ठ ड ढ ण ये होते हैं दोस्तों। आगे देख लेते हैं, आगे होते हैं दंते, जो दांत से बोले जाते हैं, यानी कि दांत से टकराकर जीभ जो हमारी है वो दांतों से टकराकर वापस आती है, इसे दंते शब्द बोलते हैं, जैसे त थ द ध न। अगर आप एक बार उच्चारण करेंगे तो आप बड़े आराम से इसको समझ जाएंगे दोस्तों। आगे देख लेते हैं ओष्ठ्य यानी होठ से जो बोले जाते हैं, एक बार होठ चिपकते हैं और वापस वापस आ जाते हैं हमारे होठ, तो उनको हम बोलते हैं ओष्ठ्य यानी होठों से बोलने वाले। तो इनको इसमें आता है प वर्ग। प वर्ग में कौन से है? प, फ, ब, भ, म। तो ये दोस्तों ये हमारे होते हैं प वर्ग जो आता है हमारे होठों से बोला जाता है। ये अलग प्रकार से दोस्तों उच्चारण की दृष्टि से ही मान सकते हैं, या यूँ कहें कि उच्चारण के स्थान से कहाँ से बोले जा रहे हैं दोस्तों उसको हम देखकर चल सकते हैं। और जब आप बोलोगे तो खुद ब खुद आप समझ जाएंगे। जब आप एक बार अगर आप प्रश्न बनता है तो आप एक बार बोल के उच्चारण करके देखना तो आप खुद ब खुद समझ जाएंगे वो कहाँ से निकल रहा है। अगर आप एक दो बार इसको वीडियो को देख लेंगे तो आप अच्छे तरह से समझ जाएंगे। अगला पॉइंट देखते हैं दोस्तों। अगले आते हैं अंतस्थ। अंतस्थ यानी कि जो हमारे अंदर से, यानी कि यूँ कहें कि गले से नीचे से मतलब निकल कर आते हैं, इनको खींच खींचना पड़ता है, जैसे य, र, ल, व, ये शब्द अंतस्थ होते हैं। और दोस्तों अगला देख लेते हैं। अगला आता है ऊष्म व्यंजन। ऊष्म व्यंजन वे होते हैं जिनको बोलने के समय हमारी जो मुख से है वो गर्म ध्वनि निकलती है, जैसे हम श, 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 ह। तो दोस्तों इस प्रकार से हम अगर हम बोल के देखें तो एक प्रकार से हमारे मुख से गर्म ध्वनि निकल रही है, इस प्रकार इन्हें ऊष्मेश्वर कहते हैं। तो दोस्तों आगे ये तो हमारा हो गया कि उच्चारण के स्थान से कौन कौन से होते हैं। दोस्तों हमने एक बार और बता दें कि इनसे क्वेश्चन बन जाता है कि कौन सा अल्प प्राण, कौन सा महाप्राण और कौन सा सघोष अघोष होते हैं। तो दोस्तों इसे एक बार और देख लें कि एक अगर पॉइंट देखें, पहला जो है, पहला नंबर तीन और नंबर पाँच यानी कि विषम संख्या हो, और नंबर दो और नंबर चार यानी सम संख्या, ये महाप्राण के अंतर्गत आते हैं। और दोस्तों इससे क्वेश्चन बनता है तो आप बड़े इजीली तरीके से, अगर आप पे अल्फ़ाबेट लिखनी आती है हिंदी की, तो दोस्तों आप बड़े आसानी से इसको कर सकते हैं। अगर आप पे अल्फ़ाबेट नहीं आती दोस्तों, मैं तो आपको यही कहूँगा कि एक बार इसको पढ़ना सीख लें या लिखना सीख लें, एक दो बार प्रैक्टिस करें तो आप सीख जाएंगे। और बड़े ईजिली है, जो सभी दोस्त हमारे पढ़ाते होंगे तो उनको तो बड़े ऐसे आसानी से याद होगी। आगे देख लेते हैं अंक। दोस्तों अंक जो मैंने अभी एक नया वो देखा है इसमें दोस्तों, ये ना तो अंतस्थ होता है और इसलिए मैंने इसे अंतस्थ से अलग रखा हुआ है। ये जो है ये नासकीय शब्द होता है और सॉरी शब्द का नाम हमारा व्यंजन सॉरी स्वर होता है, नासकीय स्वर होता है। ये एकमात्र ऐसा स्वर है जो नासकीय यानी कि नाक से और मुंह दोनों से बोला जाता है। इस प्रकार इसको हम नासकीय भी कह सकते हैं। ये स्वर है दोस्तों। आगे देख लेते हैं। तो हमारा शुरू का प्रश्न बनता है, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? दोस्तों अभी हमने डिस्कस किया था, इसमें सबसे छोटी इकाई क्या होती है? वर्ण। सबसे छोटी वर्ण होता है, वर्ण से शब्द बनता है और शब्द से वाक्य। तो इसका आंसर होगा वर्ण। तो दोस्तों मैं इसको हाथों हाथ मिटा देता हूँ और आप ध्यान रखना कि मैंने इस पर क्या लगाया था। दोस्तों आगे देखते हैं, अनुनासिक का संबंध होता है। दोस्तों ये पूछ रहा है कि अनुनासिक शब्द जो है वो कहाँ से बोले जाते हैं या किसकी सहायता से बोले जाते हैं। ये पूछ रहा है नाक मुंह दोनों से, केवल नाक से, केवल मुंह से, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों मैंने बताया भी था अनुनासिक शब्द नाक और मुंह दोनों से बोले जाते हैं, तो इसका आंसर क्या होगा। तो आगे बात कर लेते हैं, हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है? दोस्तों मैं, मैंने बताया भी था आपको दोस्तों, इसकी वर्णमाला में स्वर कितनी संख्या है, सॉरी ग्यारह, स्वर ग्यारह है दोस्तों। आ, आगे बात करते हैं, भारतीय संविधान में कितनी भाषाओं का वर्णन है? दोस्तों भारतीय संविधान में कितनी भाषाओं का वर्णन है सभी को पता चल गया होगा। पहले इसमें अट्ठारह भाषाएं थी, परंतु कुछ संशोधन हुए, जैसे इक्कीसवां, इकहत्तरवां और बयानवा संशोधन हुआ है, तो इस प्रकार से इसमें बाईस भाषाएं हो गई। दोस्तों आगे देख लेते हैं, इनमें से शुद्ध वर्तनी है। इनमें से शुद्ध वर्तनी कौन सी है दोस्तों? ये बहुत ही लॉजिकल क्वेश्चन है, मुझे काफ़ी काफ़ी परेशान किया था इस मैंने जब पढ़ा था पहली बार, तो मैंने इसलिए इसमें रख लिया है। उज्ज्वल, इसमें उज्ज्वल की सही वो बतानी है कौन सी है, तो इसमें वो जो होगी ये आप भी देख ले दोस्तों, ये बहुत ये होगी घगड़ी वाली। तो दोस्तों उ डबल आधा जय व ल उज्ज्वल। तो दोस्तों इस प्रकार से इसको हम कर लेंगे, आगे देख लेंगे। अंत्यस्थ व्यंजन है। अंत्यस्थ व्यंजन कौन से होते हैं दोस्तों? मैंने बताया था अंदर से, यानी कि हमारे जो अंदर से खींच के बोले जाते हैं वे कौन से होते हैं। तो देखते एक बार देख लेते हैं इसमें कौन सा है। श श है, ये तो दोस्तों होंगे नहीं, ये तो ये जो होते हैं उसमें होते हैं। क्षेत्र के ये संयुक्त व्यंजन होते हैं। अ अंग अ ये तो विसर्ग होते हैं, और ये र ल व ये होते हैं दोस्तों, ये होते हैं हमारे कौन से अंत्यस्थ व्यंजन। दोस्तों आगे देख लेते हैं। वर्ष 1955 में गठित प्रथम राज्य भाषा आयोग के अध्यक्ष थे, इनमें पूछा गया है बीजी खेर, सुनीत कुमार चटर्जी, जीवी पंत या पी सुब्बारोयन रोयान। तो दोस्तों इसमें आंसर होगा इसका क्या है, ये थोड़ा इतिहास है इसलिए मैंने इसको रखा है, आगे देख लेते हैं। हिंदी भाषा की कितनी उपभाषाएं हैं दोस्तों? मैंने बताया था आपको, अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग प्रकार से हिंदी बोली जाती है, उनको अलग अलग प्रकार से बोलते हैं। हरियाणा जो बाद में अड़ाया लगा कर बोलते हैं, और जो भोजपुरी होते हैं लास्ट में व लगा के बोलते हैं, जैसे कि ठीक वाह इस तरह से बोलते हैं वो। और इसलिए इसकी जो भाषाएं बन जाती है वो उपभाषाएं पाँच हो जाती हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन आयोग वाहक है? दोस्तों मैंने बताया भी था आपको आयोग वाहक कौन से होते हैं। महापुराण ये तो नहीं होते होंगे दोस्तों, संयुक्त व्यंजन नहीं होते, हमने इसे कैटेगरी से अलग रखा था। अल्पप्राण भी नहीं होते, विसर्ग होते हैं, जो सा मैंने लास्ट में एक तालिका बनाई थी उसमें आपने देखा होगा कि अंगूर जो होता है वो मैंने उसको बाद में रखा था। ये हमारा नाश नाशकी भी होता है और विसर्ग विसर्ग भी माना जाता है इस प्रकार से, और ये आयोग वाहक ही विसर्ग होते हैं और विसर्ग ही आयोग वाहक होते हैं। दोस्तों एक बात देखते हुए चलना। दोस्तों आगे देखते हैं। तो दोस्तों हमारा जो वीडियो यहीं पर ख़त्म होता है। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आपका वीडियो देखने के लिए। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए दोस्तों। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।